विश्व मित्रों के एक साथ मिलने और दोनों देशों के बीच संबंधों को और प्रगाढ बनाने की शुभायात्रा है। ये ऐसे दृष्व हैं जिन पर केवल फ्रांस और भारत की निगाहे नहीं हैं, बलकि समूचा विश्व इन दृष्व को देख रहा है। ये कैसे दो महाशक्तियां, भारत जोकि दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और फ्रांस जोकि उरोजोन की एक बड़ी महाशक्ति हैं। कैसे दोनों नेटा सहल्च तरीके से, सरल तरीके से रोटशों में हिस्सा ले रहे हैं। एक दूसरे का सम्मान करते हुए कैसे जनसमुदाय है, उनका स्वागत कर रहा है, एक जलक पाने के लिए कैसे समुचा जैपुर उमण पड़ा है, ये देख रहा है, रात्री में और भी खूबसूरत जगमगाता जैपुर, वहां की सडकें, वहां के प्रतिष्ठान, लोगों यात्रा का गवाह बनने की कोशिश करते हुए, अपने मोबाइल कैमरों में इस एतिहासिक कस्वीर को कैद करने की कोशिश करते हुए, क्योंकि ये न भूतो न भविश्चती, पहले ऐसा कभी हुआ नहीं, जैपुर की शहर में, इससे पहले एमदाबाद ने दो रास्ट न की बड़े राष्टा ध्यक्ष को ले करके, गरतंद द्रिवस परेट से पहले सांस्कृतिक शोभायात्रा का हिस्सा बनने के लिए वहां के नागरितों के साथ रूबरू हुए हैं, ये भारत है, ये भारत की सांस्कृतिक धरोहर है, ये भारत का विश्वास है, जिसमें हम विरासक और विकास को एक साथ ले जा करके, अपने नागरितों को Ease of Living पर बढ़ावा देना चाहते हैं, संस्कृतिक धरोहर्क से शुरुवात करते हुए, आज हम बात विकास की भी करेंगे, जब यात्रा खतम होगी इस Heritage Roadshow की, तो हम बात करेंगे विकास के उन मुद्दो को, हम बात करेंगे उन संबंधों की, हम बात करेंगे उस नय युक की, जहां पर ये दोनों ही राष्ट और भी जादा करीब होते हुए दिखाई देंगे, सपश्ट तोर पर पूरी दिनिया की निगाये हैं, वाशिंटन, बीजिंग, मॉस्को, बर्लिन, हर कोई देख रहा है कि यो दोनर नेता क्या कुछ करते हैं, और बड़ी बात, अमरित पाल सिंग जुड़े हुए हवा महल से, जहां पर इस शोभायातला कसमापन होगा, अमरित क्या कुछ देख पा रहा हैं, इन दिश्यों में हम समझने की कोशिश कर रहा हैं, इसका मतलब है क्या, पूरी द हमारे आवाज उन तक नहीं पहुंच पा रही है, लेकिन ये दिश्यों बाकई अब उत्पूर्व हैं, एतिहासिक हैं, किस तरह से विश्यों के दो बड़े नेता, एक साथ जैपूर में स्वक्त मौझूब, भारत का भवश, चाहे वो डिफेंस की बात हो, टेक्नलोजी की की बात हो, साइवर सिकेरियोटी की बात हो, इन तमाम क्षित्रों में सांस्वितिक संबंधों की बात हो, इन तमाम क्षित्रों में भारत और फ्रांस के संबंध लगातार, सम्रिद्ध होते जा रहे हैं, मस्पूत होते जा रहे हैं, आप हमें सुन पा रहे हैं, हाँ मैं बि ने आपी हाथ हिला कर उनका अविवादन कर रहा है अविरादन स्विकार कर रहा है कैसे देखा जाए विश्रुकी दो शक्तियां एक साथ विशुप की दो शक्तिया एक साथ तो हैं ही जैफुर की सरकों पर लोगों की आवाज सुन रहे हैं आप पीछे हजूम जो उम्रा है इस गुलाभी शहर की सरकों पर उनकी आवाज में जो बुरंदी है वो कल मैकरों साथ करतवे पर बैठेंगे और स्टेंट की जो मिलिट्री माइड होती है या बारत की जो ऑफिशल के ट्रल डावर्सिटी ऑफिशल वर्जिन उसका होता है जी एमनुल बैकरों इस वक्ति आदमान में गड़ा है पुल्मानों कड़गड़ा होगी पर अर अब को अब तर हमें आपके आवाज सुनने में थोड़ी से दिक्कत हो रही ह हम कोशिश करेंगे आपके आउडियो को थोड़ा सा बेहतर करने के अपने दर्शों के लिए लेकिन आज यह जो तस्वीरे देख रहे हैं एमनुल मैकरों समझ नहीं पा रहे होंगे कि मोधी मोधी की यह जो आवाज आ रही है इतनी पॉप्लारिटी कैसे और दोनों ही नेत कि लगातार दो बार अपने अपने राष्ट को नेत्रत्यों देने का मौका मिला है एमनुल मैकरों भी दूसरी बार चुने गए लगातार और प्रधान मंत्री मोधी को भी मौका मिला भारत की सेवा करने का तो इस वक्त मैकरों मोधी मोधी की आवाज सुन करके उनकी लोग और कितना प्यार कितनी आत्मियता कितनी गर्म जोशी के साथ यह लोग मिलते हैं अपने महमानों का स्वागत करने के लिए क्योंकि अटिति देवभाव इस परंपरा को जीनेSad इस भारत वर्ष का शहर और इस शहर का एक एक व्यक्ति अपने अतिथी के स्वागत में किस तरह से अपने घरों को छोड़ करके इस सर्दी की रात में बाहर निकलता है और जगमगाते जैपूर के बीच स्वागत के लिए तयार है ने केवल मोदी मोदी बलकि अमैनुल मैकरो की भी स्वागत की जो पूरी तयारियां की गई है उसका मुझाहिरा इस वक्त आपको गुलाबी नगर की खुबसूरत सड़कों पर स्पर्ष दिखाई दे रहा है जिस बात का जिक्राजाब कर रहे हैं गुलाबी ठंड के बीच गुलाबी शहर गुलाबी नगर के लोग अ पर कुष्प की बारिश हो रही है और इनी तमाम तस्वीरों को भारत का जैसे का आपने कहा पतिति देव भवव उन्हीं बातों को चरितार्थ करते हुए एमनोल मैक्रो भी समझ पा रहे होंगे देख रहे होंगे कि किस तरह से भारत के जनता यहां के लोगों का जो प्यार है जो स्ने है वो उन पर लुटाया जा रहा है लोग उनकी एक जलग पाने के लिए बेताब दिख रहे हैं पोलिस को लोग उन्हें कंट्रोल करने की कोश् किस तरह से भारत और फ्रांस के संबन आने वाले दिनों में, आने वाले वर्षणों में एक और नई उचाइउन पर पहुंचे इस बात का जिक्र हम लगातार कर रहे हैं प्रहान मंत्री भी वो फ्रांस के राश्च्पती ऐसे विश्व के पहले नेता जो कि साल दोहजार चौबीस में मेरे ख्याल से वो पहले नेता हैं जो कि भारत की सरजमी पर आये हैं और इतने बड़े फंक्सन में जो कि कल वो शामिल होंगे तो ये भी एक एक तौर पर कहा जा सकता है कि भारत और फ्रांस के रष्टे किस तरह से नई उचायों पच्छूते जा रहे हैं और इन तस्वीरों में जैपूर की जनता उनके स्वागत के लिए वहां पे इतनी ठंड में भी जबकि अब श्राम के साथ पचने वाले हैं वहां पे वो मौझूद हैं उनके स्वागत के लिए उनके वेलकम के लिए आपसे कुछी देर के बाद वो हवा महल पहुंचेंगे वो भी युनेसको वर्ल्ल हेरिटेस साइट और ये देखे इस होर्डिंग्स में इंडिया फ्रांस फ्रेंड्शिप को लेकर यहां पे चर्चाएं की जा रही हैं तो ये डॉक्टर अंशू बहुते मैथपुन ये तस्वीरें और इन तस्वीरों के जरिए भारत इस बात की कोशिश कर रहा है कि जो संबंध मस्बूत हैं उसको एक और नए अध्याय तक पहुंचाने की कोशिशों में प्रहाल मंतिर नेरिंद् और उसी को ये दोनों जो शक्तिमाल नेता मुझे इस समय नजर आ रहे हैं और जिस तरह से लोग जैपूर के उनका जूम जूम कर अभी वादन कर रहे हैं तो ये एक बड़ा विहंगम द्रिश्य में कहूंगी और वैश्विक राजनीती के द्रिश्टी से भी और दोनों ही देशों के बीच जो पक्षिय सब्बंध हैं उनको भी आगे ले जाने के द्रिश्टी से बड़ा महत्वपूर्ण द्रिश्य देखे पोस्टर दिख रहा है माननी प्रदार मंत्री का लीडर अफ भारत मेरा भारत लीडर लीडर अफ भारत और जो हम प्रयास कर रहे हैं और ये एक लीडर्स टू पीपल कनेक्ट होते हुए में देख पा रही हूं और हम देखते हैं कि कैसे जब हम भारत रहा संबंधों की बात करते हैं तो इंस्टिटूशनल पिलर, इंफ्रास्ट्रॉक्ट्रॉक्चरल पिलर, एकनॉमिक पिलर और एकेडमिक पिलर, ये चार स्तंब हैं जिस पर दोनों ही देशों के सामरिक संबंध प्रगाण होते चले आए हैं, यह में एक और स्तंब जोड़ना चाहती हूं पीपल स्पिलर, इस तरह से लोग अभिवादन कर रहे हैं, स्वागत कर रहे हैं, और जिस प्रकार से जैपुर की गुलावी धर्ती को मैक पर नजर आएंगे